Hello to all my divine soul family. ये वीडियो पार्ट टू है। पार्ट वन का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिंक दे दूँगी, जिन्होंने नहीं देखा वो जाके पहले से देखे और समझे कि आप किसके साथ डील कर रहे हो। ये आपके ट्विन फ्लेम है, ये आपके सोलमेट है या आपके कार्मिक है। इस बात के क्लियरिटी आपको अच्छे से मिल जाएंगे। तो अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे।
आप उसको किसी भी हाल पर खोना नहीं चाह रहे हो।
आर्गुमेंट हो जाए,
मार पिटाई भी हो जाए, फिर भी आप उसको पहले से ही एक्सेप्ट करके रखते हो कि नहीं, मैं इसके बिना तो जी नहीं सकती, अपने फ़ायदे के लिए उसको फिर से एंट्री दे देते हो अपने लाइफ में। नंबर सेवन पॉइंट आते हैं डिपेंडेंट। आप क्या हो जाते हो, उनके ऊपर डिपेंडेंट हो जाते हो। आप उनके फ़ोन चेक करोगे, आप उनके डीपी चेक करोगे, क्योंकि अब तो आपको पता चल गया कि वो अलग-अलग काम भी करते हैं, तो आपके सबकॉन्शियस माइंड में है कि ये तो चीटर टाइप के हैं, क्योंकि आपको कुछ इन्फॉर्मेशन मिल जाते हैं और वो आपको समझा लेते हैं, लेकिन फिर भी आप उनके ऊपर डिपेंडेंट हो, तो आप सर्च करोगे, वो किसी और से बात तो नहीं कर रहे, वो कहीं और जा तो नहीं रहे। अब आप उनके पीछे चेस करने लग जाते हो। ट्वेंटी फोर बाई सेवन वो थॉट आपके दिमाग में आते हैं, उन्हीं के बारे में सोचते हो, सुबह से शाम तक उन्हीं के बारे में सोच रहे हो, सोने से पहले रात को, सोने से पहले बीच रात को, सुबह उठने से पहले, बस एक ही नाम याद आ रहा है और एक ही चेहरा, किसके साथ होंगे पता नहीं क्या कर रहे होंगे। मतलब आप अपने सारे एनर्जी पूरी तरह से ड्रेनेज कर रहे हो, और यही चाहिए होता है कार्मिक पार्टनर को, क्योंकि आपके सारे पॉजिटिव एनर्जी उस तक फ्लो हो जाते हैं, वो मज़े से अपने जीवन एंजॉय कर रहे होते हैं, और आप यहाँ पे एकदम लो से लो वाइब्रेशन में जाके रोते तड़पते मरने तक जाते हैं लोग। ऐसे सिचुएशन इतने आपको नीचा कर देंगे, इतने आपको ड्रेनेज कर देंगे, ठीक है। आपको लगेगा लाइफ तो और कुछ है ही नहीं, सुसाइड ही कर लूँ वही बेटर है। मतलब आप कुछ समझ ही नहीं पाओगे, एक ड्रग्स की तरह जैसे फील होगा, एडिक्टेड हो चुके हो आप बुरी तरह से, उसके बिना आप रह ही नहीं पा रहे हो। तो ये बहुत गंदी डिपेंडेंसी आ जाती है जब आप कार्मिक पार्टनर के साथ डील कर रहे हो। आप कहीं का नहीं रहते हो, ना इधर का ना उधर का, मतलब आप बीच में लटक जाते हो। तो आप समझ जाना, इतने जब आप ड्रेनेज हो जाते हो तो आप हंड्रेड परसेंट कार्मिक पार्टनर के साथ ही डील कर रहे हो।
Number eight point, disappointment, misbehave और एनर्जी ड्रेन। वही डिसअपॉइंटमेंट तो करेंगे ही आपको, आप जो मांगोगे, जो कहोगे, जो बोलोगे एग्जैक्टली उसका उल्टा होगा, कुछ और ही करेंगे। आप जब उनको कंट्रोल करने जाओगे या उनके सच्चाई जो आपको पता चल चुका है वो आप उनको बताने जाओगे तो, तो उस वक्त वो क्या करेंगे, आपके साथ मिसबिहेव करेंगे, आपको दबाने की कोशिश करेंगे, मारने पीटने पे उतर आएंगे, ठीक है। आपके जो एनर्जी है उसको बिल्कुल ड्रेनेज कर देंगे, आपको एकदम लो से लो वाइब्रेशन में ले जाएंगे, आप रोने के सिवा और कुछ नहीं कर पाओगे, आप तड़प जाओगे। तो आपके ऊपर वो हावी होंगे, आपको वो और टॉलरेट नहीं करेंगे, ठीक है। आप अगर शांत बैठ के हो, एकदम प्यार से हो, जैसे उसके साथ पहले से थे, झूठ बोले सच बोले आपको पता नहीं था, लेकिन अब आपको सब कुछ पता है, अब आप उसको क्वेश्चन कर रहे हो और वो आंसर देने को तैयार नहीं है, तो वो आपको टॉलरेट ज़ीरो परसेंट टॉलरेंस रहते हैं उनको, और आपको मिसबिहेव करेंगे, आपको अपने दोस्तों के सामने, आपके दोस्तों के सामने जलील करेंगे, सबके सामने वो बताएंगे कि वो ग्रेट है, वो सही है, आप शकी हो, आप गलत हो, आप में कुछ बीमारी है, आप में कुछ प्रॉब्लम्स है, आप बहुत लो हो। ये सब आपके पीठ पीछे भी और आपके सामने भी, आपके दोस्तों के सामने आपको नीचा दिखाने के हंड्रेड परसेंट कोशिश करेंगे। जहाँ मौका मिला कोई कसर नहीं छोड़ेंगे। तो आप हंड्रेड परसेंट समझ लेना आप एक कार्मिक पार्टनर के साथ ही डील कर रहे हो। नंबर नाइन, क्योंकि आपको बहुत बुरी तरह उसकी एडिक्शन हो जाती है, आप उसके बिना और कुछ नहीं सोच सकते हो। आपके थॉट प्रोसेस में वो आके पूरे आपके हर bodies में वो घर कर चुके हैं। जैसे हमारे सात शरीर होते हैं ना, तो वो जैसे हर bodies में, हमारे मेमोरी में, हमारे सबकॉन्शियस माइंड में, हर जगह पे वो घर कर चुके हैं, क्योंकि हमने उसको इतना सोचा है, सांसों से भी ज़्यादा उसको सोच लिया है। तो वो क्या हो गया, एक बुरी एडिक्शन, एक अलग ही ड्रग्स के काम कर रहे हैं, जहाँ पे आप कुछ समझ नहीं पा रहे हो, आप एकदम ब्लाइंड हो जाते हो, ब्लैंक हो जाते हो कि ये क्या हो गया। तो इस वक्त आपके साथ ये होता है ना, आप उसे छोड़ सकते हो ना आप उसके साथ रह सकते हो। तो यहाँ पे आपको बहुत भयानक घुटन सी महसूस होगी। आप उसके साथ रहो तो आर्गुमेंट्स, झगड़े, बातें, मार पिटाई, कुछ भी जलील, अपमान करना, एक दूसरे को उल्टा सीधा बोल देना, वही आपको ज़्यादा बोलेंगे, क्योंकि आप अगर डिवाइन सोल हो और वो कार्मिक पार्टनर है तो जाहिर सी बात है वो आपको बहुत बड़ी कुछ लर्निंग लेसन देने आए हैं। और समझ जाना है कि अब मैं अगर इसके साथ रही या रहा, आप आ जाते हो बहुत गंदी तरीके की फ्रस्ट्रेशन में। अब आपको लगता है कैसे निकले, पर आप क्योंकि एडिक्शन में होते हो बहुत बुरी तरह से, तो आप निकल ही नहीं पाते हो। तो आप बहुत ज़्यादा बुरी तरह से फंस चुके होते हो इस रिलेशन में।
तो वर्स्ट से वर्स्ट सिचुएशन हो जाते हैं आपके लाइफ की, ठीक है। नंबर टेन पॉइंट, क्योंकि मैंने पहले ही बोला था ये आपके पास्ट लाइफ कनेक्शन है। पास्ट लाइफ के कुछ ऐसे भयानक गलती थी जो सिखाने के लिए या डील करने के लिए या शॉर्ट आउट करने के लिए जैसे नियति तय करती है वैसे आना पड़ता है, तो ये आए थे आपके जीवन में। दूसरी बात, जो हमारे अंदर शैडो साइड्स होते हैं, जो हमें पता नहीं होता है कि हम किसी और पे डिपेंडेंट हैं, किसी और के आदत हो जाती है हमें, हम खुद को प्यार नहीं करते हैं, हम self-love को छोड़ के दूसरे से प्यार करने जाते हैं, दूसरे से सब कुछ पाने की कोशिश करते हैं, जो कि संभव नहीं है। और यही सबसे बड़े लर्निंग लेसन्स यूनिवर्स की तरफ से आपको मिलता है कि आप अपने शैडो वर्क करो, किसी और को शक करना, उसके बारे में सोचना, अपने आप को ड्रेनेज करना, ये आपके ब्यूटीफुल लाइफ का हिस्सा नहीं है। आप एक बहुत ब्यूटीफुल, प्यारी, प्योर सोल हो, पावरफुल सोल हो। आपको अपने आप पे स्टैंड लेना है, खुद के पैरों में खड़े हो जाओ, खुद के लिए जीना सीखो। आप एक इंडिविजुअल, इंडिपेंडेंट और स्ट्रॉन्ग इंसान हो, तो किसी और पे डिपेंड मत करो, आदतों से बाहर आओ, अपने शैडो वर्क करो। किसी को चेस करना, किसी के पीछे भागना, कोई और वो किसी और से मिल रहे हैं या बात कर रहे हैं या रिलेशनशिप में जा रहे हैं तो जेलस होना, ये सब करके आप अपने आप को अपने मानसिक स्तर पे नीचे लेके मत जाओ। आप अपने आप को ग्रो करो, लाइफ को समझो, self-love में आओ और सब कुछ अच्छा करो। और फिर मानव कल्याण के काम पे भी आओ, फिर यूनिवर्स के रूल्स को भी समझो, फिर तरक्की करो, को क्रिएटर बनो, बहुत पैसे कमाओ, बहुत, अ, अच्छी अच्छी चीज़ें करो, बहुत अच्छे अच्छे फ्रेंड्स बनाओ, सेम सोल ग्रुप के फ्रेंड्स बनाओ, एंड उसके बाद लाइफ को एंजॉय करो, जिस तरह से लाइफ जीना है जियो। क्योंकि आप अब समझ जाते हो कि लो फ्रिक्वेंसी वाले लोग कैसे होते हैं और सेम सोल ग्रुप और गॉड के एनर्जी कैसे होते हैं। तो इस तरह से आप समझ पाओगे कि आप एक भयानक कार्मिक पार्टनर के साथ डील कर रहे थे। तो आप जितना जल्दी हो सके ऐसे रिलेशनशिप से बाहर निकले, जितना जल्दी हो सके इनर वर्क कीजिए, अपने ऊपर काम कीजिए और जल्द से जल्द ऐसे karmic relationship को अपने लाइफ से हटा दीजिए। Pray to God, pray to angels, everything will be the best for you. Thank you so much. Love you all. God bless you all.